नमस्कार, जय माता दी। मैं हूँ आपकी अपनी लाइफ डिज़ाइनर जीतू आचार्य। karwa chauth की बात करते हैं तो सबसे पहले हम सरगी की बात करते हैं कि सरगी क्यों खानी चाहिए और कितने बजे खानी चाहिए, सरगी का आखिर महत्व क्या है। यानी किसी भी व्रत को पूजा अर्चना से हम शुरू करते हैं, लेकिन karwa chauth के व्रत को सरगी से हम उत्पन्न करते हैं, यानी सरगी से पहला पड़ाव हमारा karwa chauth का शुरू हो जाता है। सरगी मतलब वो एक अन्न होता है, वो फलाहार होता है, वो स्वीट्स होती हैं, वो नमकीन होती हैं जो सासू माँ द्वारा आपको दी जाती है। और कहते हैं इसे खाकर के ही आप व्रत का पहला पड़ाव पूरा करते हैं, यानी बिना सरगी खाए व्रत को नहीं करना चाहिए। सरगी का पूर्ण महत्व है। सबसे पहले तो ये सासू माँ द्वारा दी गई सामग्री है जिसका सेवन हर बहू ने करना है। खास करके जितनी सुहागिन महिलाएं इस व्रत को करती हैं और जो कन्याएं व्रत करती हैं, वैसे तो हम कहेंगे कि अगर वो एंगेजमेंट में नहीं है या फिर शादी उनकी नहीं हो अभी है या बहुत उम्र का बहुत फ़र्क है छोटी उम्र में, तो इन्हें karwa chauth का व्रत नहीं करना चाहिए। हाँ, गणपति का व्रत किया जा सकता है बहुत सारे, क्योंकि ये चौथ चतुर्थी तिथि है, भरी चौथ होती है, ये भारी चौथ होती है, तो इसीलिए कन्याएं अगर व्रत रखती हैं तो वो गणपति का व्रत रख सकती हैं। लेकिन जो सुहागिन महिलाएं व्रत रखती हैं वो karwa chauth का ही व्रत रखती हैं और उन्हें बिना सरगी खाए इस व्रत को पहला पड़ाव को पूरा नहीं कर पाती और पूरा करना भी नहीं चाहिए, इसे खानी ज़रूर चाहिए। फिर दूसरा पहलू ये आता है कि सरगी ब्रह्म मुहूर्त में ही क्यों खाई जाती है। अब इसके पीछे भी बड़ा लॉजिक है। कहते हैं कि सारे देवी देवताएं हमारे ब्रह्म मुहूर्त में हमारी धरती का भ्रमण कर रहे होते हैं और उस समय आप जो भी आहार लेते हैं वो बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट डालता है आपके रिश्तों पर। और ये वो रिश्ते होते हैं जो खट्टे मीठे नमकीन रस भरे होते हैं, यानी सास और बहू का रिश्ता। जो लोग इन चीज़ों का सेवन नहीं करते हैं वो कहीं ना कहीं उनके रिश्तों में हल्की सी खटास बनी रहती है। जो इन सारी चीज़ों का उस समय सेवन करते हैं तो उनके रिश्तों में चाहे खट्टापन भी है तो फिर मीठापन भी आ जाता है, यानी ये खट्टे मीठे रिश्ते बन जाते हैं, यानी बहुत ज़्यादा कड़वापन आपके रिश्तों में नहीं होता है।
हर त्योहार की अपनी एक मान्यता है, हर त्योहार का अपना एक रिचुअल है। उन रिचुअल्स को हमें ज़रूर पूरा करना चाहिए और ख़ास करके जो हमारे बुज़ुर्गों ने एक प्रथा बनाई है, उस प्रथा का पालन करना हमारा और आपका कर्तव्य है। karwa chauth से पहले सरगी ज़रूर खानी है आपने, और ये वो सरगी है, चाहे आपकी सासू माँ से लड़ाई हो रखी है, चाहे झगड़ा हो रखा है, चाहे आप बात करते हैं या नहीं करते हैं, तो भी आपने इस दिन सासू माँ के हाथ से कुछ ऐसे व्यंजन ज़रूर लेने हैं जिसका सेवन आपने karwa chauth के व्रत के पहले पड़ाव पर ज़रूर करना है। दूसरी बात है, ये karwa chauth का व्रत अगर हम एक तरफ से देखते हैं कि सासू माँ के बेटे के लिए रख रहे हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ आपका सुहाग भी तो है। अगर सासू माँ की तरफ से देखते हैं कि ये व्रत हमारी बहू कर रही है, लेकिन वो व्रत आपके पुत्र के लिए भी तो किया जा रहा है। देखिए, हर रिश्ते के बीच में ना एक कहानी, एक कड़ी है, तो हमें उन कड़ियों को भी समझना है। उन कड़ियों को समझते हुए आपने इस व्रत का पालन ज़रूर करना है, भले ही चाहे कैसे भी रिश्ते रहों। ये समय ऐसे होते हैं कि उन सारी कड़वाहट को भूल करके हमें एक नई जान अपने रिश्तों में ज़रूर भरनी चाहिए। एक मौका हर रिश्ते को ज़रूर देना चाहिए, और ये जो मौका कहते हैं ना, हर रिश्ते को देना चाहिए, ये साल में ऐसे ही मौके आते हैं। चलिए पिछली बातों को भूल करके हम एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करते हैं, पिछली बातों को भूल करके कुछ नए रिश्तों का आगाज़ फिर से करते हैं। तो जैसा हम बीज बो रहे हैं, ऐसा ही बीज हमें आगे जा कर के काटना ज़रूर है। ये ध्यान रखिएगा कि आपके बच्चे इन सारी धरोहर को समझ भी रहे हैं, तो आपने जो भी करना है, दिखावे का रिचुअल नहीं, थोड़ा सा दिल से रिचुअल्स को मनाने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले तो ये karwa chauth की जो सरगी है, इसमें किन चीज़ों को आपने ज़रूर खाना चाहिए, ये तो हमने बता दिया कि ब्रह्म मुहूर्त में ही ये किया जाता है सेवन। और इसमें ब्रह्म मुहूर्त में सेवन करने से ये होता है कि बड़ी पॉजिटिविटी आप लोगों के रिश्ते में होती है। और आपने खास करके किन किन चीज़ों का इस समय सेवन ज़रूर करना है। फेनिया और कतलम्बे कहा जाता है, हर देश में ये चीज़ें बनती हैं, एक तरह की ये कचौरी की तरह होता है, तो आप देख लीजिएगा, फेनिया बोलिएगा, आपको आराम से नारियल और मिल जाएगा। तो नारियल, मीठी मट्ठी ज़रूर कहते हैं कि इस समय खानी चाहिए। जो जो सामग्री आपकी सासू माँ ने आपको दिल से दी है, हर घर का एक अलग रिचुअल है, हर स्टेट का, हर एक जगह का अलग अलग रिचुअल है, तो हमें उन चीज़ों को भी फॉलो करना है और जो बेसिक चीज़ें हैं उनका सेवन ज़रूर। बेसिक चीज़ों में हम आपको बता देते हैं, नारियल ज़रूर इस समय खाना चाहिए। अन्न का सेवन, चाहे वो किसी भी, कुछ लोग परांठा खा लेते हैं, कुछ लोग खाली सिंपल चपाती खाते हैं, तो डिपेंड करता है कि आप क्या उस समय खाना चाहते हैं। बट जो भी आपके रिचुअल्स है, जो आपके सिस्टम है, उनको ज़रूर फॉलो कीजिए। बट उनके अलावा आप कुछ बेसिक चीज़ें हैं उसे ज़रूर खाइएगा। अन्न ज़रूर खाना है, नारियल का सेवन ज़रूर करना है, मिष्ठान कुछ भी मीठा आपने ज़रूर खाना है, नमकीन आपने ज़रूर खाना है, कुछ फल का सेवन, चाहे केला ही आप ले सकते हैं, उसका सेवन आप ज़रूर कीजिएगा। थोड़ी सी मात्रा का दूध, इससे चाय बना करके भी आप ले सकते हैं। जल ज़रूर ग्रहण करना है। तो यानी ये चीज़ों का सेवन आपने ज़रूर करना है। इसके अलावा आपके घर के जो रिचुअल्स हैं, जो सिस्टम है, उसे ज़रूर कीजिएगा। अब रही बात आती है कि जब आप सेवन करते हैं सरगे का, बहुत सारे लोग होते हैं फटाक से उठते हैं और उठ करके खा लेते हैं। नहीं, पूर्ण शुद्धता के साथ ही सरगी का सेवन कीजिएगा। नहाना ज़रूर है आपने पहले, अच्छे से फ्रेश होकर के, फ्रेश क्लॉथ पहन करके ही तो ही आपने सरगी खानी है। भगवान का ध्यान करते हुए, माँ पार्वती का ध्यान करते हुए आपने सिंदूर भी लगाना है, उसी समय बिंदिया भी लगानी है। इनफैक्ट कुछ लोग बिछिया धारण करते हैं, बिछिया भी धारण कीजिए। उसके बाद नहा धो करके कुछ भगवान का ध्यान करते हुए, सासू माँ अगर आपके नज़दीक है उनके चरण छूते हुए वो सारी सामग्री लेते हुए आप थोड़ा-थोड़ा उन सारी चीज़ों का सेवन ज़रूर कीजिएगा और आखिर में जल ज़रूर पी लीजिएगा। उसके बाद आपने अपनी निद्रा करनी है, कुछ समय का शयन आपने ज़रूर करना है फिर से। यानी ये सारी ब्रह्म मुहूर्त में खाई हुई सामग्री, उसके बाद आपने कुछ समय का विश्राम ये ज़रूर बिस्तर पर करना है और उसके बाद फिर से उठ करके तब नहा धो करके आपने पूजा करनी है। अगेन ध्यान रखिएगा, जब आप व्रत करते हैं तो व्रत के नियमों का पालन करना सीखिए। जब आप सोते हैं कुछ समय का विश्राम कहा जाता है, कुछ घंटों, बहुत सारे घंटों का विश्राम नहीं कहा जाता। कुछ क्षण का विश्राम करने के बाद आपने फिर आपने उठना है, अगेन आपने स्नान लेना है, साफ वस्त्र पहनने हैं, पूरा श्रृंगार करना है, अगेन घर के बड़े बुजुर्गों का आपने आशीर्वाद लेना है, पॉजिटिव रहना है, अच्छा सोचना है, कोई नेगेटिविटी अपने इर्द गिर्द नहीं लानी है। अब ये कितने बजे आपको सरगी खा लेनी चाहिए? सूर्य उदय से, ध्यान रखिएगा, सूर्य उदय से लगभग कहते हैं कि बहत्तर मिनट पहले आपने सा, ये सामग्री खा लेनी चाहिए। अब ये सूर्य उदय की आप तो टाइम देख लीजिएगा एक कि छः बज कर के कुछ मिनट, बट हम आपको एक मोटे तौर पर बता देते हैं कि आपको पाँच बजे से पहले ये सामग्री खा करके विश्राम के लिए चले जाना चाहिए।
और सूर्य उदय जैसे ही हो उसके बाद आपको उठना भी है, तो यानी आपके पास लगभग 40 से 45-50 मिनट मिल जाएंगे जब आप सूर्य उदय के आसपास पहुंच करके अपनी अगेन उठ करके नहा धो करके फिर से अपनी पूजा की तरफ बढ़ सकते हैं। ये रिश्तों में मिठास घुलने का पर्व है, अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने का पर्व है। जो पिछला है उसे भूल जाइए, जो नई जिंदगी है उसका फिर से अच्छे से स्वागत करने का समय है। तो सरगी ज़रूर खाइएगा और कितने बजे खानी है हमने बता दिया है, तरीका कौन सा होना चाहिए ये भी आपको बता दिया। सो वीडियो को प्लीज़ हर एक सुहागिन महिला तक ज़रूर पहुंचाइएगा ताकि हर कोई सरगी खा कर के ही व्रत के नियमों का पालन करना शुरू कर सके। सो मेरी ओर से, मेरी टीम की ओर से आपको इस व्रत की, karwa chauth के व्रत की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। खूब अच्छे से व्रत को मनाइएगा। नमस्कार।